शिब बाबा याद है ना? शिब दाता कल्यान करने वाला एक मैं हूँ तो महीमा भी एक गोड़ फादर की करनी चाहिए और उनको ही याद करना चाहिए क्योंकि इस योग अगनी से तुम्हारे सब पाप भस्म हो जाएंगे देखो सर्वशक्तिवान बाप से तुमको कितनी माइट मिल रही है अगर उनक को याद कर लायक नहीं बनेंगे तो सजाएं खानी पड़ेंगी फिर बाब ने कहा तुम हो सच्चे सच्चे ब्राहमन तुम सब आत्माओं को मुझे ही फोलो करना है अभी बाप तुमको ऐसा बनाते हैं जो 21 जन्म तुम कभी रोगी नहीं बनेंगे तुम्हारा रोना चिल अभी बाप तुमको काम चिता से उतार ग्यान चिता पर बिठाने आये हैं इसलिए तुम्हें डबल अहिंसक बनना है ना काम कटारी चलानी और ना ही लड़ना जगडना है और लास्ट में बाबा ने कहा अंत समय खुशी में वही रह सकेंगे जिनको निष्चे होगा और च चक्र का ज्यान भी होगा बाकी सब होपलेस केस हो जाएंगे आगे चल कर देखना जैसे तुमको निष्चे हुआ है ऐसे बहुतों को होगा पिछाडी के समय याद की यत्रा में भी बहुत रहेंगे उस समय जिनकी अवस्था बहुत अच्छी होगी वही साक्षतकार करेंग और अब सुनते हैं महबाक्यों को विस्तार से मुडली का सार मीठे बच्चे सर्व का सदगती दाता एक बाप है बाप जैसी निशकाम सेवा और कोई भी नहीं कर सकता प्रश्न न्यू वर्ड सापन करने में बाप को कौन सी मेहनत करनी पड़ती है उत्तर एकदम अजामिल जैसे पापियों को फिरसे लक्ष्मि नारेण जैसे पुझे देवता बनाने की मेहनत बाप को करनी पड़ती है बाप तुम बच्चों को देवता बनाने की मेहनत करते बाकी सर्व आत्माई वापिस शान्ति धाम जाती है हर एक को अपना हिसाब किताब जुक्तु कर लायक बन कर वापिस घर जाना है गीत इस पाप की दुनिया से कहीं दूर ले चल ओम शान्ति मीठे मीठे रुहानी बच्चों ने गीत सुना बच्चे जानते हैं यह है पाप की दुनिया नई दुनिया होती है पुन्य की दुनिया वहाँ पाप होता नहीं है वह है राम राज्य यह है रावन राज्य इस रावन राज्य में सब पतित दुखी हैं, तब तो पुकारते हैं हे पतित पावन आकर हमें पावन बनाओ, सब धर्म वाले पुकारते हैं ओ गोड़ फादर आकर हमें लिब्रेट करो, गाइड बनो, गोया बाप जब आते हैं तो जो भी धर्म हैं सारी स्रुष्टी में सब को ले जाते हैं, इस अमें सभी रावन राज्य में हैं, सभी धर्म वालों को ले जाते हैं वापिस शांती धाम, विनाश तो सब का होना ही है, बाप यहाँ आ कर बच्चों को सुख धाम का लायक बनाते हैं, सभी का कल्यान करते हैं इसलिए एक को ही सर्व का सदगती दाता सर्व का कल्यान करने वाला कहा जाता है बाप कहते हैं अभी तुम को वापिस जाना है सभी धर्म वालों को शांती धाम निर्वान धाम जाना है जहां सभी आत्माई शांती में रहती है बेहद का बाप जो रचियता है वही आकर सभी को मुक्ती और जीवन मुक्ती देते हैं तो महिमा भी उस एक गोड़ फादर की करनी चाहिए जो सर्व की आकर सेवा करते हैं उनको ही याद करना चाहिए बाप खुद समझाते हैं मैं दूर देश परमधाम का रहने वाला हूँ सबसे पहले जो आदिसनातन देवी देवता धर्म था वह है नहीं इसलिए मुझे पुकारते हैं मैं आकर सभी बच्चों को वापिस ले जाता हूँ अब हिंदू कोई धर्म नहीं है असुल है देवी देवता धर्म परंतु पवित्र ना होने कारण अपने को देवता के बदले हिंदू कह दिया है हिंदू धर्म सापन करने वाला तो कोई है नहीं गीता है ही सर्वशास्रमई शिरोमने वे भगवान की गाई हुई है भगवान एक को ही कहा जाता है गौड फादर श्री कृष्णु व लक्ष्मी नारेन को गौड फादर व पतित पावन नहीं कहेंगे यह तो राजारानी है उन्हों को ऐसा किस ने बनाया बाप ने बाप पहले नई दुनिया रचते हैं जिसके य मालिक बनते हैं कैसे बने यह कोई मनुष्य मात्र नहीं जानते हैं बड़े बड़े लखपती मंदिर आदी बनाते हैं उन्हों से पूछना चाहिए इन्होंने यह विश्व का राज्य कैसे पाया कैसे मालिक बने कभी कोई बतला नहीं सकेंगे क्या कर्म किया जो इतना फल अब आप समझाते हैं तुम अपने धर्म को भूले हुए हो आदिसनातन देवी देवता धर्म को ना जानने कारण सब और और धर्मों में कनवल्ट हो गए हैं वे फिर रिटर्न होंगे अपने अपने धर्म में जो आदिसनातन देवी देवता धर्म के हैं वे फिर अपने ही ध शेपलिंग लग रहा है जो जो जिस धर्म का है उनको अपने अपने धर्म में आना पड़ेगा यह जाड है इनकी तीन ट्ईब्स हैं फिर उनसे वृधी होती जाती है और कोई यह नौलेज दे अब बाप कहते हैं तुम अपने धर्म में आ जाओ। कोई कहते हैं मैं सन्यास धर्म में जाता हूं। रामकृष्ण परमहंस सन्यासी का फॉलोवर हूँ, अब वो है है निवृती मार्ग वाले, तुम हो प्रवृती मार्ग वाले, ग्रिस्त मार्ग वाले निवृती मार्ग वालों के फॉलोवर्स कैसे बन सकते हैं, तुम पहले प्रवृती मार्ग में पवित्र थे, फिर रावन दवारा तुम अपवित्र बने हो, यह बातें बाब समझाते हैं, तुम हो ग्रिस आश्रम के, भक्ति भी तुमको करनी है, बाब आकर भक्ति का फल सदगती देते हैं, कहा जाता है, religion is might, बाब religion सापन करते हैं, तुम सारे विश्व के मालिक बनते हो, बाब से तुमको कितनी might म आकर सबकी सद्गती करते हैं और कोई न सद्गती दे सकते हैं न पा सकते हैं यहां ही वृधी को पाते रहते हैं वापिस कोई भी जा नहीं सकता बाप कहते हैं मैं सभी धर्मों का सर्वेंट हूं सबको आकर सद्गती देता हूं सद्गती कहा जाता है सत्यूग को मुक्ति है शान्ती धाम में तो सबसे बड़ा कौन हुआ बाप कहते हैं हे आत्माएं तुम सब ब्रदर्स हो सबको बाप से वर्षा मिलता हैं सबको आकर अपने अपने सेक्षन में भेजने के लायक बनाता हूं लायक नहीं बनते तो सजाएं खानी पड़ती हैं हिसाब किताब जाते हैं वह है शान्ती धाम और वह है सुख धाम बाप कहते हैं मैं आकर न्यू वर्ड सापन करता हूं इसमें मेहनत करनी पड़ती हैं एकदम अजामिल जैसे पापियों को आकर ऐसा देवी देवता बनाता हूं जबसे तुम वाम मार्ग में गए हो तो सीड़ी नीचे उत करने की सतो प्रधान से सतो रजो तमो अभी यह है संगम बाप कहते हैं मैं आता ही एक बार हूं मैं कोई इब्राहिम बुद्ध के तन में नहीं आता हूं मैं पुरुशोत्तम संगम युग पर ही आता हूं अब कहा जाता है फोलो फादर बाप कहते हैं तुम सब आत्माओं क मुझे ही फोलो करना है मामे कम याद करो तो तुम्हारे पाप योग अगनी में भस्म होंगे इसको कहा जाता है योग अगनी तुम हो सच्चे सच्चे ब्राह्मन तुम काम चिता से उतर ग्यान चिता पर बैठते हो यह एक ही बाप समझाते हैं क्राइस्ट बुद्ध आदी सब एक को याद करते हैं प्रंतु उनको यथार्थ कोई जानते नहीं अब तुम आस्तिक बने हो रचता और रचना को तुमने बाप दबारा जाना है रिशी मुनी सब नेती नेती कहते थे अर्थात हम नहीं जानते स्वर्ग है सच्च खंड दुख का नाम नहीं यहां कितन दुख है आयू भी बहुत छोटी है देवताओं की आयू कितनी बड़ी है वह हैं पवित्र योगी यहां है आपवित्र भोगी सेड़ी उतरते उतरते आयू कमती होती जाती है अकाले मृत्यू भी होती रहती है बाप तुमको ऐसा बनाते हैं जो तुम 21 जन्म कभी रोगी नहीं बनेंगे तो ऐसे बाप से वर्षा लेना चाहिए आत्मा को कितना समझदार बनना चाहिए बाबा ऐसा वर्षा देते हैं जो वहां कोई दुख नहीं तुम्हारा रोना चिलाना बंद हो जाता है सब पार्ट धारी है आत्मा एक शरीर छोड़ दूसरा लेती है यह भी ड ब्रह्मा का दिन और रात गाई हुई है ब्रह्मा का दिन रात सो ब्रह्मनों का अब तुम्हारा दिन होने वाला है महाशिवरात्री कहते हैं अब भक्ति की रात पूरी हो ज्यान का उध्य होता है अब है संगम तुम अब फिर से स्वर्गवासी बन रहे हो अंधियारी रात में धक्के भी खाए टिपड भी घिसाई पैसे भी खलास किये अब बाप कहते हैं मैं आया हूँ तुमको शांती धाम और सुख धाम में ले जाने के लिए तुम सुख धाम के रहवासी थे चुरासी जनम के बाद दुख धाम में आकर पड़े हो फिर पुकारते हो बाबा आओ इस पुरानी दुनिया में यह तुम्हारी दुनिया नहीं है तुम अब योग बल से अपनी दुनिया स्थापन कर रहे हो तुमको अब डबल अहिंसक बनना है ना काम कटारी चलानी है ना लड़ना जगड़ना है बाप कहते हैं मैं हर पांच हजार वर्ष के बाद आता ना की लाखों वर्ष का अगर लाखों वर्ष का होता फिर तो यहां बहुत आदम शुमारी होती गपोड़े लगाते रहते हैं इसलिए बाप कहते हैं मैं कल्प कल्प आता हूँ मेरा भी ड्रामा में पार्ट है पार्ट बिगर मैं कुछ भी नहीं कर सकता हूँ मैं भी ड्र मामा के बंधन में हूँ, पूरे टाइम पर आता हूँ, मन मनाभव, प्रन्तु इसका कोई अर्थ नहीं जानता, बाप कहते हैं, देहे के सभी संबंद छोड, मामे कम याद करो, तो सब पावन बन जाएंगे, बच्चे बाप को याद करने की मेहनत करते रहते हैं, यह है इश् पर बाप आकर सारे विश्व को चेंज करते हैं, हेल से हैविन बना देते हैं, जिस पर तुम राज्य करते हो, अब बाप कहते हैं मुझे याद करो, तो तुम तमो प्रधान से सतो प्रधान बन जाएंगे, यह है बाबा का भाग्य शाली रथ, जिसमें बाप आकर करते हैं, शिव जयंती को कोई भी जानते नहीं है, वह तो कह देते परमात्मा नाम रूप से न्यारा है, अरे नाम रूप से न्यारी तो कोई चीज होती नहीं, कहते हैं यह आकाश है, तो यह नाम तो हुआ ना, भल पोलार है परंतु फिर भी नाम है, तो बाप का भी नाम हैं कल्यान कारी फिर भक्ति मार्ग में बहुत नाम रखे हैं बाबुरी नाथ भी कहते हैं वह आकर काम कटारी से छुड़ा कर पावन बनाते हैं निवरिती मार्ग वाले ब्रह्म को ही परमात्मा मानते हैं उनको ही याद करते हैं ब्रह्म योगी तत्व योगी कहलाते हैं प्र लेते हैं समझते हैं हम लीन हो जाएंगे गोया आत्म को विनाशी बना देते हैं बाप कहतें मैं ही आकर सर्व की सद्गती करता हूं इसलिए एक शुबाबा की जयनती हीरे तुल्य है बाकी सब जेंतिया कोडी तुल्य हैं, शुबाबा ही आकर सब की सद्गती करते हैं, तो वह है हीरे जैसा, वही तुमको गोल्डन एज मिले जाते हैं, यह नौलेज तुमको बाप ही आकर पढ़ाते हैं, जिससे तुम देवी देवता बनते हो, फिर यह नौलेज प्राय लोप हो जाती है, इन लक्षमि नारण में रचता और रचना की नौलेज नहीं है, बच्चों ने गीत सुना, कहते हैं ऐसी जगह ले चलो, जहां शान्ती और चैन हो, वह है शान्ती धाम, फिर सुख धाम, वहां अकाले मृत्यू नहीं होती है, तो बाप आए हैं बच्चों को, उस सुख चैन की दुनिया में ले चलने, अच्छा, मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रती, मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग, रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते, रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को नमस्ते, न दोनों डाइनेस्टी बनती हैं जितना तुम जानते हो और पवित्र बनते हो उतना और कोई जान नहीं सकेंगे न पवित्र बन सकेंगे बाकी सुनेंगे बाप आया हुआ है तो बाप को याद करने लग जाएंगे सो भी तुम आगे चल यह भी देखेंगे लाखों करोडों समझ से जाएंगे वायू मंडली ऐसा होगा पिछाडी की लडाई में सभी होपलेस हो जाएंगे सभी को टच होगा तुम्हारा आवाज भी होगा स्वर्ग की सापना हो रही है बाकी सभी का मौत तयार है प्रंतुव वह समय ऐसा होता है जो घुटका खाने का समय नहीं रहेगा आगे चल बहुत समझेंगे जो होंगे ऐसे भी नहीं यह सभी उस समय होंगे कोई मर भी जाएंगे होंगे वही जो कल्प कल्प होते हैं उस समय एक बाप की याद में होंगे आवाज भी कम हो जाएगा फिर अपन को आत्मा समझ बाप को याद करने लगेंगे तुम सभी साक्षी होकर देखेंगे बहुत दर्द नाक घटनाई होती रहेंगी सभी को मालूम पड़ जाएगा कि अभी विनाश होना है दुनिया चेंज होनी है विवेक कहता है विनाश तब होगा जब बोम्स गिरेंगे अभी आपस में कहते रहते हैं कंडिशन करो वचन दो हम बोम्स नहीं चोड़ेंगे लेकिन ये सभी चीजें बनी हुई है विनाश के लिए तुम बच्चों को खुशी भी बहुत रहनी है तुम जानते हो नई दुनिया बन रही है समझ से हो बाप ही नई दुनिया सापन करेंगे वहाँ दुख का नाम नहीं होगा उसका नाम ही है पैराडाइज जैसे तुमको निश्चे है वैसे आगे चल बहुतों को होगा क्या होता है जिनको अनुभव पाना है वह आगे चल कर बहुत पाएंगे पिछाडी के समय याद की यात्रा में भी बहुत रहेंगे अभी तो स समय पड़ा है पुरुशार्थ पूरा नहीं करेंगे तो पद कम हो जाएगा पुरुशार्थ करने से पद भी अच्छा मिलेगा उस समय तुम्हारी अवस्था भी बहुत अच्छी होगी साक्षातकार भी करेंगे कल्प कल्प जैसे विनाश हुआ है वैसे होगा जिन में न पहली पोइंट डबल अहिंसक बन योग बल से इस हेल को हैविन बनाना है तमो प्रधान से सतो प्रधान बनने का पुरुशार्थ करना है दूसरी पोइंट एक बाप को पूरा-पूरा फोलो करना है सच्चा सच्चा ब्राह्मन बन योग अगनी से विकर्मों को दगद करना है, सबको कामचिता से उतार ग्यानचिता पर बिठाना है वर्दान, नीश्वार्थ और निर्विकल्ब स्थिती से सेवा करने वाले सफलता मूर्त भव, सेवा में सफलता का आधार आपकी नीश्वार्थ और निर्विकल्ब स्थिती है इस्थिती में रहने वाले सेवा करते स्वियम भी संतुष्ट और हर्शित रहते और उनसे दूसरे भी संतुष्ट रहते सेवा में संगठन होता है और संगठन में भिन-भिन बातें भिन-भिन विचार होते हैं लेकिन अनेकता में मुझो नहीं ऐसा नहीं सोचो किसका माने किसका नहीं माने निस्वार्थ और निर्विकल्प भाव से निर्णे लो तो किसी को भी व्यर्थ संकल्प नहीं आएगा और सफलता मूर्थ बन जाएंगे स्लोगन अब सकाश दवारा बुद्धियों को परिवर्तन करने की सेवा प्रारंब करो अच्छा आज का अव्यक्त ग्यानमोती बहुत विशेस है सभी भाई बहने जरूर सुने अव्यक्त ग्यानमोती सुनने के लिए उपर दिये गए बोक्स पर क्लिक करे कि अव्यक्त